अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ आलू लच्छा पराठा, जो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त रेसिपी है फ्रेंड्स, और इतना आसान तरीके से बनाना बताऊँगी मैं आपको। तो वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं बिस्मिल्लाह करके। तो देखिए, सबसे पहले हमने यहाँ पर ले लिया है एक बर्तन, जिसमें हम डाल लेंगे यहाँ पर एक कप मैंने यहाँ पर ले लिया है गेहूँ का आटा। अब इसमें एक कप डाल लेंगे हम यहाँ पर मैदा। आप चाहे तो सिर्फ फ्रेंड्स यहाँ पर आटा ले सकते हैं गेहूँ का या सिर्फ मैदा, लेकिन मैं यहाँ पर दोनों चीज़ों का भी इस्तेमाल कर रही हूँ, आटा और मैदे का भी। तो अब देखिए यहाँ पर इसमें डाल लेंगे हम एक चम्मच नमक डालेंगे, एक छोटी चम्मच, और एक चम्मच यहाँ पर डाल लेंगे हम तेल। तेल डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम आटे में ये सारी चीज़ों को। मिक्स करने के बाद देखिए यहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते जाएंगे और इसका एक सॉफ्ट डो बना लेंगे हम। तो देखिए आटे को हमने अच्छे से इस तरीके से करना है और इसका एक अच्छा सा सॉफ्ट डो बना लेना है हमें। तो देखिए फ्रेंड्स, आटे को मैंने यहाँ पर अच्छे से गूंद लिया है, ये अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। इसके ऊपर बिल्कुल थोड़ा सा हम यहाँ पर तेल डाल लेंगे और आटे को बराबर से इसमें तेल लगा लेंगे और इसको ढककर हम रख देंगे। हम आलू का बैटर रेडी करेंगे तकरीबन पंद्रह बीस मिनट के लिए इसको हम रेस्ट होने के लिए छोड़ देंगे ढककर। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने पाँच से छः बड़े आलू लिए थे जिसको मैंने उबाल लिया है और यहाँ पर इसका छिलका निकाल लिया है हमने यहाँ पर। तो देखिए फ्रेंड्स, आलू को हमने सिर्फ 80 परसेंट तक ही बॉईल करना है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा हमें 100 परसेंट इसको बॉईल नहीं करेंगे, वरना आपका आलू का बैटर नरम हो जाएगा और पराठे में से आलू बाहर निकल जाएगा फ्रेंड्स। तो पराठे बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे अगर आप इसको 100 परसेंट बॉईल करेंगे। तो देखिए मैंने इसको हाथों से इस तरीके से मैश कर लिया है। आप चाहे तो मैशर से भी इसको मैश कर सकते हैं, लेकिन हाथ से अच्छे से मैश हो गया है ये। अब इसमें डाल लिया है मैंने एक छोटी चम्मच नमक डाल लेंगे, आधी छोटी चम्मच इसमें डाल लेंगे हम हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच इसमें डालेंगे हम लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच इसमें गरम मसाला डाल लेंगे, एक छोटी चम्मच डाल लेंगे धनिया पाउडर और एक आधी छोटी चम्मच इसमें डाल लेंगे हम ज़ीरा पाउडर। अब इसमें डाल लेंगे हम एक चम्मच यहाँ पर डाल लिया है मैंने चाट मसाला। अब इसमें डाल लेंगे हम एक चम्मच यहाँ पर डाल लेंगे आमचूर पाउडर, जिससे कि टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा फ्रेंड्स। यहाँ पर एक छोटी चम्मच यहाँ पर डाल लेंगे हम रेड चिल्ली फ्लेक्स। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो सिर्फ लाल मिर्च पाउडर आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिए। अब इसमें डाल लेंगे एक मुट्ठी बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल लेंगे। उसके बाद हम ये सारे मसालों को आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर, ताकि आलू में सारे मसाले यहाँ पर अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। तब तक हमें इसको मिक्स करना है फ्रेंड्स। अगर आप आलू को बहुत ज़्यादा बॉईल करेंगे फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको बताया था, तो आपका बैटर बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा, बिल्कुल भी नरम पड़ जाएगा ये और पराठे बिल्कुल भी नहीं बनेंगे। तो यहाँ पर मैंने सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसमें थोड़ा सा एक छोटी चम्मच यहाँ पर तेल डाल लेंगे हम। तेल डालने के बाद भी अच्छे से हम बैटर को मिक्स कर लेंगे यहाँ पर आलू के। तो देखिए इस तरीके से बैटर का हमारा आलू का डो बनना चाहिए, इस तब तक हमें इसको यहाँ पर मिक्स कर लेना है फ्रेंड्स। तो आलू का बैटर हमारा यहाँ पर रेडी है। तो देखिए 20 मिनट हो गए हैं, आटा भी हमारा अच्छे से रेस्ट हो गया है यहाँ पर। तो देखिए आप एक कोई भी गिरदा ले लीजिए, किसी पर भी आप बेल रहे हैं तो वो ले लेंगे हम यहाँ पर। इस तरीके से हम इसके पेड़े बना लेना है फ्रेंड्स। तो देखिए इतने आटे में मैं बना रही हूँ, तीन बड़े पेड़े बना लेंगे हम इसमें। तो देखिए मैं यहाँ पर आलू का लच्छे वाला पराठा बना रही हूँ, तो मैं इस तरीके से पेड़े बना रही हूँ फ्रेंड्स।
तो देखिए एक बड़ा वाला जो पेड़ा है हम इसको पेड़ा बना लेंगे यहाँ पर, इसका एक पीस लेकर। तो दूसरे भी हम इसी तरीके से बना लेंगे। अब एक पेड़ा ले लेंगे यहाँ पर और सूखा मैदा डाल लेंगे हम, सूखा आटा या मैदा डालकर इसकी एक बड़ी सी रोटी बना लेंगे। ज़रूरी नहीं है कि गोल ही आए, ट्रायंगल शेप, स्क्वायर शेप, किसी भी शेप में आप इसको बेल सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर। तो देखिए इसकी हमने बड़ी सी रोटी बेल ली है यहाँ पर। अब आप इसकी यहाँ पर थिकनेस देख सकते हैं, मैंने इतनी सी थिकनेस रख ली है इसकी। तो यहाँ पर हमारी रोटी अच्छे से बेल ली है हमने। अब इस पर डाल लेंगे एक चम्मच यहाँ पर घी ले ली है मैंने, जिसको अच्छे से देखिए घी लेकर हम सारी रोटी पर अच्छे से इस तरीके से लगा लेंगे। ब्रश की मदद से पूरा घी अच्छे से लगा लेना है यहाँ पे। यहाँ पर आप चाहे तो ऑयल भी लगा सकते हैं। तो देखिए मैंने सारा घी अच्छे से लगा लिया है, बहुत ज़्यादा घी भी हमें नहीं डालना है यहाँ पर। तो देखिए ऊपर से मैंने सूखा आटा डाल लिया है इसके ऊपर से, घी के ऊपर से। अब एक सिरा उठाएंगे हम इस तरीके से इसको फोल्ड करते जाएंगे फ्रेंड्स यहाँ पर। तो देखिए ये आसानी से इस तरीके से फोल्ड हो जाएगा। तो देखिए इस तरीके से हम इसको फोल्ड करते जाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स सारा हमने इसी तरीके से फोल्ड कर लिया है। अब जो इसके कोने हैं, हम कोने हैं इसको भी हम इस तरीके से यहाँ पर अच्छे से प्रेस कर लेंगे। सारा आटा अच्छे से यहाँ पर इसके ऊपर से चिपक जाना चाहिए। तो देखिए इसको भी हमने बराबर कर लिया है। अब देखिए फ्रेंड्स अब हम इसको यहाँ पर पेड़े बना लेंगे। इसके एक चाकू ले लेंगे, चाकू की मदद से हम यहाँ पर इसके कट कर लेंगे पेड़े। आपको अपने हिसाब से छोटे बड़े, आपका पराठा कितना छोटा बड़ा आपको पसंद है उतना अपने हिसाब से आप यहाँ पर पेड़े को कट कर सकते हैं। तो देखिए एक ले लिया है मैंने और इस तरीके से हमें पेड़े बना लेना है फ्रेंड्स। एक हिस्सा उठा लेंगे, एक पेड़ा उठाकर हम देखिए इसको इस तरीके से प्रेस कर लेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप इसके लच्छे इस तरीके से कर लेंगे। तो अभी से ही कितने अच्छे इसके लच्छे आ रहे हैं फ्रेंड्स। तो दूसरे भी पेड़े हम इसी तरीके से बनाकर रेडी कर लेंगे यहाँ पर। तो देखिए दूसरा भी हमने इसी तरीके से बना लिया। तो सारे पेड़े हमने इसी तरीके से बनाकर रेडी कर लेना है फ्रेंड्स यहाँ पर। तो देखिए सारे हमने यहाँ पर इसी तरीके से बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब एक पेड़ा ले लेना है हमें यहाँ पर, इसके ऊपर सूखा आटा या मैदा डाल लेंगे और इसको हम अच्छे से बेल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा इसको बड़ा हमने नहीं बेलना है, पहले पहले हमें इसको पूरी साइज़ जितना इतना ही बेलना है हमें यहाँ पर। और दूसरा पेड़ा लेकर उसको भी हम इसी तरीके से बेल लेंगे फ्रेंड्स। यहाँ पर हमने इसको दो पूरियों के साइज़ में दो पेड़े लेकर हमने इसको बेल लेना है यहाँ पर। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने दो पेड़े लेकर दो रोटी बेल ली है इस तरीके से पूरी के साइज़ में। अब देखिए हमने जो बैटर बना लिया है आलू का वो ले लेंगे हाथ पर और इस तरीके से हम अच्छे से बैटर को गोल कर लेंगे। और यहाँ पर एक जो रोटी बना ली है हमने उसके ऊपर इस तरीके से बैटर रख लें रख लेंगे रख लेंगे और इसके कोनों पर हमें हमने अच्छे से पानी लगा लिया है फ्रेंड, जो कि वीडियो में नहीं आया है। तो जो जो दूसरी रोटी हमने बना ली है उसको इसके ऊपर से रख लेंगे और इसके कोने अच्छे से प्रेस कर लेंगे। यहाँ पर अच्छे से प्रेस करने के बाद देखिए यहाँ पर हमने सूखा आटा या मैदा डाल लेना है। अब आप अपने हिसाब से यहाँ पर पराठे को बेल सकते हैं। आपको छोटा बड़ा कितना पराठा चाहिए आप अपने हिसाब से बेल सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से बनाने से आप देख सकते हैं आलू भी बिल्कुल पराठे के बाहर नहीं निकलेगा यहाँ पर इस तरीके से बनाने से। तो देखिए गैस पर मैंने तवे को अच्छे से गर्म कर लिया है यहाँ पर और पराठे को डाल लिया है। एक मिनट के लिए मैंने इसको सेक लिया है नीचे से और इसके ऊपर से तेल डाल लेंगे हम और इसको दोनों तरफ से हमने पराठे को अच्छे से सेक लेना है। तो देखिए इसको हमने मीडियम टू हाई फ्लेम पर सेकना है फ्रेंड्स पराठे को यहाँ पर। तो इस तरीके से आसान तरीके से आप बनाएंगे फ्रेंड्स तो आलू, आपके आलू के पराठे में का आलू भी बाहर नहीं निकलेगा और बहुत ही ज़्यादा मज़े के बनेंगे ये और बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो जाते हैं फ्रेंड्स। अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से subscribe कर लीजिए। तो देखिए दूसरे भी हमने इसी तरीके से बनाकर रेडी कर लेंगे। तो आप इसके ऊपर तेल, बटर, घी कुछ भी लगा सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं फ्रेंड्स इस तरीके से बनाने से। तो देखिए सारे हमने इसी तरीके से बना कर रेडी कर लिए हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर हमारे मज़ेदार आलू लच्छा पराठा बनकर रेडी है। इसके ऊपर से मैंने बटर डाल लिया है, देख सकते हैं फ्रेंड्स आप यहाँ पर। और इसके लच्छे भी यहाँ पर देख सकते हैं आप, आलू का बैटर देख सकते हैं यहाँ पर, इतने मज़े के बने थे फ्रेंड्स। तो आप इसको ज़रूर बनाइए, ये संडे स्पेशल रेसिपी है, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए इस तरीके से और मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी। फ्रेंड्स अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से subscribe कीजिए।
इंशाअल्लाह बहुत ही जल्द इसी तरह की कोई आसान और मज़ेदार रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। तब तक के लिए दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।